हेलो दोस्तों, आप सभी के अपने YouTube channel IICT institute में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि अगर आपने वोटर कार्ड के लिए अप्लाई किया था या फिर आपने करेक्शन के लिए अप्लाई किया था, तो अब आप वोटर कार्ड अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से घर बैठे प्रिंट कर पाएंगे। यानी जैसे आप आधार कार्ड प्रिंट कर लेते थे, उसी तरह अब आप वोटर कार्ड की पीडीएफ भी डाउनलोड कर पाएंगे अपने मोबाइल या कंप्यूटर के माध्यम से। दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था कि कैसे आप अपने वोटर कार्ड को करेक्शन कर सकते हैं, यानी अपडेट कर सकते हैं, मोबाइल नंबर या फिर एड्रेस चेंज कर सकते हैं, नेम जो भी आपको चेंज करना है कैसे चेंज करेंगे, इसके विषय में मैंने कंप्लीट जानकारी एक वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाई थी। तो आज की यह वीडियो आप सभी के लिए है कि जिन्होंने करेक्शन किया था या जिसने भी नया अप्लाई करवाया था, उसका एपिक कार्ड नहीं आया है, तो वो घर बैठे अपने सिस्टम या मोबाइल के माध्यम से कैसे डाउनलोड करेगा। तो आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं दोस्तों, हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर जानते हैं कि कैसे आप एपिक कार्ड यानी वोटर कार्ड को घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से डाउनलोड करेंगे। आइए चलते हैं सिस्टम पे।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इपिक कार्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको ओपन करना है, जिसके लिए आपको सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र या फिर कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टाइप करना है ई पी आई सी इपिक, या फिर आप टाइप कर सकते हैं इपिक वोटर। ठीक है दोस्तों, यहाँ आप इतना आप टाइप करेंगे, इंटर कर देंगे तो आपके सामने voter id card की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो ईसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट है, उसका लिंक सबसे ऊपर शो करेगा। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक करना होगा दोस्तों। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो करेगा। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड इपिक कार्ड पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखो इस तरह करके इसका जो ऑफिशियल पोर्टल है यानी होम पेज है उसके लिए शो करने लगेगा डैशबोर्ड राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल का। ठीक है, इसके बाद क्या करना है, अब इसके बाद आपको करना होता है लॉगिन। लॉगिन करना होता है तो लॉगिन करने के लिए दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था कि लॉगिन आप कैसे करेंगे या रजिस्ट्रेशन आप कैसे करेंगे। तो लॉगिन या रजिस्ट्रेशन करने के लिए इसकी पहले वीडियो बनाई थी रजिस्टर करने के लिए। तो आपको यहाँ पे लॉगिन या रजिस्टर के लिए सिंपली क्लिक करना होगा। इसके पहले की वीडियो में मैंने बताया था कि लॉगिन आप कैसे करेंगे। अगर आपने साइन अप नहीं किया है तो सबसे पहले आपको डोंट हैव एन अकाउंट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको डिटेल्स फिल करनी होगी, ईपिक मोबाइल नंबर, यहाँ पे ओटीपी जाएगी। उसके बाद ओटीपी जाने के बाद आपको पासवर्ड क्रिएट करना होता है। तो ये प्रोसेस आप साइन अप करने के लिए करेंगे। तो मैंने फाइनली ये पिछली वीडियो में बताया भी है कि कैसे आप साइन साइन इन करें, साइन अप करेंगे। तो यहाँ पर हमको लॉगिन करना है, क्योंकि हमने क्रेडेंशियल पहले ही बना ली थी। तो यहाँ पर क्या करना है, जो भी हमने यूजर नेम बनाया था मोबाइल नंबर से बनाया था यूज़र नेम और मोबाइल नंबर से ज़्यादातर बनेगा। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, उसके बाद जो पासवर्ड है हमारा उसको हमको यहाँ पे टाइप करना होगा, जो हमने पासवर्ड पिछली उसमें साइन अप करने के लिए बनाया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैप्चा कोड डालना होगा। कैप्चा कोड हम ऐसे करके फिल कर लेंगे। जैसे कैप्चा डालेंगे उसके बाद लॉगिन पर सिंपली क्लिक करना होगा। ठीक है दोस्तों, लॉगिन पर क्लिक करने के बाद क्लिक इंटर करेंगे तो उसके बाद दोस्तों हमारा जो मेन डैशबोर्ड है, यानी हमारे पोर्टल का डैशबोर्ड है, हमारी यूजर आईडी का डैशबोर्ड है, वो सिंपली चालू हो जाएगा। तो दोस्तों आपने अगर करेक्शन किया हो या फिर नया किसी को बनाने के लिए दिया हो तो आप इस माध्यम से डाउनलोड कर, क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था कि करेक्शन किस प्रकार करेंगे अपने नाम में या मोबाइल नंबर कैसे फीड करेंगे, ऐड करेंगे, करेक्शन कैसे करेंगे या खो गया है तो उसके लिए क्या प्रोसेस है, ये मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस पहले भी बता दिया था। तो आज की ये वीडियो आप सभी के लिए इपिक कार्ड डाउनलोड करने के लिए, यानी ई इपिक जो इलेक्ट्रॉनिक इपिक कार्ड डाउनलोड करने का प्रोसेस चालू हो गया है उसके विषय में मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप, आपको अपना इपिक कार्ड डाउनलोड करना है तो यहाँ पर डाउनलोड इपिक पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। अदरवाइज आपको और भी काम है, जैसे डिटेल्स सर्च करनी है या स्टेटस चेक करना है तो ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करेंगे, करेक्शन करना है तो करेक्शन पर क्लिक करेंगे, या फिर अगर आपको डाउनलोड करना है तो डाउनलोड इपिक पर सिंपली आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही डाउनलोड ई इपिक पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह करके इंटरफेस आएगा। यहाँ पर लिख के आएगा I have EPIC number form reference. आपके पास इपिक नंबर हो या फॉर्म रेफरेंस हो तो उसके अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। तो इपिक नंबर पर आपके पास इपिक नंबर हो तो इपिक नंबर पर आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको इपिक नंबर यहाँ पे टाइप करना होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टेट यहाँ पर क्लिक फिल करना होगा और उसके बाद सर्च पर क्लिक करना होगा। जैसे आप करेंगे तो आपके सामने डिटेल्स शो करेगी यहाँ पे और आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजने के लिए कहेगा। आपको ओटीपी भेजने के लिए सेंड ओटीपी पर सिंपली यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही सेंड ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में ओटीपी आएगी। उसके बाद वेरीफाई पर आपको सिंपली क्लिक करना होगा। वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद आपको कैप्चा यहाँ पे फिल करना होगा। कैप्चा देखकर आपको फिल करना होगा। कैप्चा फिल करने के बाद आपको डाउनलोड इपिक पर सिंपली क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह करके इपिक कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, जो इस तरह आपका दिखाई देगा। तो दोस्तों ये था complete process EPIC card download करने का। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।